Madhya Pradesh में चुनाव की तारीख का ऐलान हो चुका है। 28 नवंबर को मतदाता अपने मत का अधिकार जो है उसका प्रयोग करेंगे, लेकिन इस बीच में सबसे ज़्यादा उम्मीद और निगाहें रहेंगी युवा मतदाताओं पर। मध्य प्रदेश में युवा कैसी सरकार चाहते हैं उस पर MPतक में आज ये एक chaupal हमने लगाई है। हमारे साथ जहां एक तरफ युवा लड़कियां हैं तो दूसरी तरफ युवा लड़के हैं। जाहिर सी बात है, युवा जो जोश होता है वो अपने आप में काबिल तारीफ होता है, लेकिन जब मत का प्रयोग करने की बात आती है तो क्या इनके मुद्दे रहते हैं? क्योंकि आपको बता दें कि अभी तक पिछले 2014 से जो लोकसभा चुनाव हुआ उसके बाद से लेकर अब तक की अगर हम बात करें तो युवा मतदाताओं की संख्या तेज़ी से बढ़ रही है। आमने सामने हमने रखा है इसलिए ताकि एक बार ये तय हो सके कि इस बार जब अपने वोट का इस्तेमाल करने जाएंगे ये लोग तो जो ज़मीनी मुद्दे होते हैं उसके इतर क्या इनसे जुड़े हुए मुद्दे भी होंगे उसमें। शुरुआत सबसे पहले लड़कियों से इसलिए क्योंकि लेडीज़ फर्स्ट हमेशा कहा भी जाता है, तो आप ही लोगों से हम शुरुआत भी करते हैं इसमें कि इस बार जब युवा की हम बात करें तो आपके जहन में क्या बात रहेगी इस बार जो आपको लगता है कि लड़कों से एक अलग आपके अपने जो विचार होंगे वोट डालने के लिए?
मेरे हिसाब से महिला सुरक्षा एक बहुत बड़ा मुद्दा रहेगा चुनाव के लिए, क्योंकि जैसा हम देख रहे हैं कि मध्य प्रदेश
भोपाल मध्य प्रदेश में भी,
हाँ जी, मुझे लगता है क्योंकि मध्य प्रदेश नंबर वन रहा है रेप में और यहाँ पे जो है दिक्कतें बहुत हैं, स्ट्रीट लाइट्स वगैरह नहीं है सफिशिएंट लड़कियों के लिए। जब आप रात में निकलो तो आपको उतना सेफ नहीं फील होता है, पुलिस की वैनें वैन्स आपको नहीं मिलती हैं, ज़्यादा नहीं मिलती हैं, तो मुझे लगता है कि महिला सुरक्षा।
लड़कियां असुरक्षित हैं, लड़कियां असुरक्षित है, लेकिन लड़कों का क्या सोचना है?
हाँ जी,
मध्य प्रदेश में लड़कियां असुरक्षित है भैया, आप लोग को लगता है ऐसा? लड़कियों का साफ तौर पर कहना है।
मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जो पूरे देश भर में बलात्कार के मामले में अव्वल है। बिल्कुल नहीं लगता कि लड़कियां सुरक्षित हैं। अब देखना ये होगा कि आ, क्या रिजल्ट आता
वो भी तो यही कह रही हैं, असुरक्षित ही हैं, वो भी यही कह रही हैं। आप लोग मानते हैं मतलब। चलिए ये भी एक और है। फिलहाल वन टू वन हो चुका है। आप बताइए आपके क्या मुद्दे रहेंगे?
मेरा सबसे बड़ा मुद्दा जो यहाँ पे रहेगा वो है भ्रष्टाचार और बेरोज़गारी। कि आजकल के युवा इतने, हम लोग मतलब यहाँ से इतना कुछ करके निकलते हैं, डिग्री लेकर के निकलते हैं, लेकिन क्या होता है आगे जा कर के हम लोग को नहीं मिलती है जॉब, बहुत परेशान होते हैं हम लोग जॉब के लिए। तो मेरा जो मेन मुद्दा है वो यही है कि कम से कम अभी मध्य प्रदेश में भी जैसे बोला गया है कि आईटी सेक्टर ओपन होने वाला है, बट अभी तक उसका कुछ नहीं है, तो कब तक ओपन होगा, हम लोग को कब जॉब की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ये मेरा मेन मुद्दा है।
चलिए ये एक बड़ा मसला है क्योंकि रोजगार को लेकर के कांग्रेस भी लगातार हमला कर रही है बीजेपी पे। वहीं बीजेपी का कहना है कि उसने रोजगार के ज़्यादा अवसर पैदा किए हैं मध्य प्रदेश में, लेकिन इन सब के बीच में क्या लगता है लोगों को, युवाओं को, क्योंकि ये वो लोग हैं जिनको आगे चल के नौकरी में उतरना है। आप लोग बताइए रोजगार के लिए, जैसा कि उन्होंने बताया, आपको लगता है कि रोजगार पूरा है या आपको लगता है अभी और काम होना बाकी है?
सर बिल्कुल अभी बहुत काम होना बाकी है। जो जुमलेबाजी की थी, जो इतनी सारी नौकरियों का वादा किया था सरकार ने, वो अभी तक पूरी हुई नहीं है। और नोटबंदी जैसे जो जितने भी जितने भी जो जो भी फैसले किए थे सरकार ने, वो सब विफल ही हुए, कहाँ पे कुछ हो ही नहीं पाया है।
चलिए, तो ये ये वो, हाँ आप भी कुछ बोलना चाह रहे थे इस पे, बोलिए।
सर ऐसा नहीं है कि हर बार सर, सरकार विफल हुई है, सरकार सफल भी हुई है, मगर परेशानी अगर देखी जाए तो जॉब उन लोगों को मिल पाती जो एक हद तक आगे बढ़ सकें। कई एरिया आज भी ऐसे हैं जो कुछ समय तक आगे बढ़ते हैं लेकिन फिर पीछे रुक जाते हैं। अगर देखी जाए, अगर अपने में इंसान आगे बढ़ता है तो वो क्यों आगे नहीं बढ़ सकता? सरकार
जॉब को लेकर के इनका कहना है कि ठीक काम हुआ है, आप लोग को लगता है?
अकॉर्डिंग टू मी नहीं, उतने ज़्यादा अभी तक जॉब नहीं अवेलेबल है यहाँ पे। और मैम कुछ बोलो।
और सर जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है वो आरक्षण भी हो रहा है, क्योंकि अभी आरक
हाँ, वो भी एक बड़ा टॉपिक है, एक बड़ा टॉपिक है आरक्षण, उसको लेकर के आपको क्या लगता है?
पहली बात तो जब रोज़गार की बात करते हैं तो रोज़गार बहुत आ रहे हैं और हर हर क्षेत्र में रोज़गार आ रहे हैं, लेकिन युवा को काबिल बनना पड़ेगा किसी भी रोज़गार को पाने के लिए, सबसे बड़ी बात।
क्या आप लोग काबिल नहीं है क्या? आप लोग काबिल नहीं है क्या?
लेकिन आज के टाइम पर ऐसा है कि बहुत से लोग एजुकेटेड हैं बट उन्हें रोज़गार नहीं मिल पा रहा है, वो अवेलेबल नहीं है उतनी क्वांटिटी में। तो पहले ये
लेकिन आपके साथियों का कहना है कि काबिल होना जरूरी है आप लोगों का।
सर काबिल होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन क्या है हमारी कंट्री में ऐसे बहुत से लोग हैं जो है उसकी काबिल है उस जॉब की, बट उन्हें नहीं मिल पा रही है वो जॉब।
नहीं मिल पाती है उन लोग को, एग्जैक्टली एग्जैक्ट अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाती है जैसी उन लोग को चाहिए। जो एजुकेशन उन लोग को चाहिए वो अपॉर्चुनिटी उनको नहीं मिल पाती है।
तो आप लोगों को क्यों ऐसा लगता है कि
जैसे कि उन्होंने बताया कि आरक्षण का टॉपिक, आरक्षण के कारण जो जॉब होता है वो जिसको चाहिए उसको नहीं मिलता। आरक्षण के कारण किसी दूसरे वर्ग के, जैसे किसी निचली जाति को जो कम पढ़ा लिखा है, कम अगर वो उसका अगर मतलब मार्क्स कम भी आए तो उसको जॉब मिल जाती है, मगर जो अच्छा पढ़ा लिखा होने के कारण जैसे जनरल कास्ट का हो गया तो आरक्षण के कारण उसको जॉब नहीं मिलती।
चलिए, ये एक बड़ा है क्योंकि युवाओं की अगर हम बात करते हैं तो आरक्षण को लेकर के बहुत ज़्यादा मुखर रहते हैं। आप बताइए, क्या आप सहमत हैं इनकी बात से कि आरक्षण को लेकर के इस बार मध्य प्रदेश में जब विधानसभा चुनाव होंगे तो युवाओं का जो वोटिंग प्रतिशत है वो काफ़ी हद तक इस पर असर करेगा?
बिल्कुल करेगा, इसलिए करेगा क्योंकि जो चुनाव होने जा रहे हैं उस पर आरक्षण का जो इफ़ेक्ट पड़ेगा वो ये पड़ेगा कि जेंडर कास्ट के लोग भी, मतलब जनरल कास्ट के लोग भी हैं जिनको मौका, जो लोग बहुत गरीब लोग हैं, बट गरीब लोग होने के साथ साथ उनको मौका नहीं मिल पा रहा क्योंकि वो जनरल कास्ट के हैं। एस सी एस टी कुछ ऐसे लोग हैं जो बहुत मतलब वो अपने उस पर कर सकते हैं, अपने आ, अपने पैरों पे खड़े हैं।
बस ये तीन चार मुद्दे ही रहेंगे क्या आप लोगों के बीच में, और कोई मुद्दे नहीं रहेंगे बड़े जो आप लोग क्योंकि जाएंगे? हाँ आप बताइए क्या रहेगा,
देखिए मेरा मुद्दा ये है, जैसे कि हम देख रहे हैं कि जो सिलेबस है यूनिवर्सिटीज़ के, उनको अगर हम जैसे अच्छी कॉलेजेस के सिलेबस हैं उन्हें अगर हम लोग अब मतलब नॉर्मल कॉलेजेस में भी यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, पढ़ाई में इक्वालिटी होगी। क्योंकि कई यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जहाँ जैसे कि हर इंसान उतना रिच नहीं होता कि अच्छी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले सके, अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन ले सके, तो कम से कम सिलेबस एक जैसा रहे ताकि उन्हें पढ़ने में आसानी रहे।
आप बताइए।
अ, मेरे हिसाब से तो सरकार को जो वादे वो करती है करने से ज़्यादा उन्हें निभाया जाए तो बेहतर होगा। लोगों के लिए भी जनता के लिए भी और सरकार के लिए भी क्योंकि अगर हमको देखा जाए हम युवा जो है अगर इस बार हम चुनाव अ, में अपना मतदान करेंगे तो ये मायने रखता है हमारे लिए कि हम हमारे लिए सरकार क्या करेगी आगे पाँच साल।
सरकार वादे खूब करती है, ये एक बड़ा आरोप हमेशा सरकार पे लगता भी रहा है। आपको अब आप भी बत, आप लोग कहाँ हैं, छुप छुप के क्यों रहते हैं? आप लोग डिबेट में आइए, डिबेट में पार्टिसिपेट करिए, वोट डालने जाएंगे तो कुछ तो रहेगा दिमाग में। सरकार वादे खूब करती है।
जी, सरकार वादे तो खूब करती है, लेकिन उस मतलब जब चुनाव होता है उस टाइम पे वादे खूब किए जाते हैं, लेकिन बाद में कहीं गायब सी हो जाती है।
चौथे साल में ही होते सारे जितने भी वादे होने कि इतने लाख आ जाएंगे, पंद्रह लाख आ जाएंगे युवाओं के खाते में, कहाँ है पता ही नहीं चल रहा है।
जितनी भी यात्राएं चल रही हैं, चाहे वो जन आशीर्वाद यात्रा हो चाहे कोई सी यात्रा हो, जितने भी अभियान चल रहे हैं, सब चुनावों के दो महीने पहले, तीन महीने पहले क्यों, चुनावों के बाद ही सब क्यों नहीं होता? क्यों?
तो ये सब जो हम बताएं, जो अभी तक की जितनी यात्राएं हुई हैं राजनेताओं की, आप लोगों को लगता है कि जब आप लोग वोट डालने जाएंगे तो आपके जहन में कहीं ना कहीं वो यात्राएं भी रहेंगी नेताओं की? अभी राहुल गांधी भी आए हुए हैं, अमित शाह भी आए हुए हैं, शिवराज सिंह चौहान अपनी जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रहे हैं, आप लोगों को लगता है कुछ?
सर मुझे ये कहना है कि मुझे ये चीज़ बिल्कुल नहीं समझ में आती, वो लोग अपने मतलब उन्होंने क्या किया उससे ज़्यादा वो ये बताते हैं कि उन्होंने गलत क्या किया है, तो दूसरों की बुराई बताना बंद करें।
सहमत हैं आप लोग इनकी बातों से?
बिल्कुल सर।
सर, आज की स्थिति ये है कि राहुल गांधी हो चाहे कोई भी विपक्ष में, जो भी पार्टी विपक्ष में होती है वो तब कैंपेन करती है जब चुनाव आ जाते हैं।
तो सत्ता पक्ष भी कर,
ठीक है, नहीं सत्ता पक्ष चूंकि रूलिंग पार्टी होती है तो उसके विरोध में विपक्षी पार्टी अपनी भूमिका क्या देती है? यहाँ तब भूमिका बनाई जाती है जब चार साल पूर्ण होते हैं। ऐसा लगता है कि
एक अहम सवाल है कि एक मजबूत विपक्ष का होना लोकतंत्र में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो विपक्ष को जहां एमपी में
एमपी में मजबूत विपक्ष की कमी रही है शुरुआत बिल्कुल अभी अभी अपने आप को इन लोग उठाने की कोशिश कर रहे हैं, कोशिश ही बस कर रहे हैं, बाकी पूर्णतः आवाज़ उठाने में कामयाब नहीं हुए।
शुरुआत से, आपको लग रहा है? अभी लग रहा है, अभी भी कोशिश ही कर रहे हैं,
Madhya Pradesh में
Madhya Pradesh में इतने घोटाले हुए, व्यापम एक बड़ा घोटाला माना जा रहा है, पर उसमें कांग्रेस चाहती तो अपने आप को स्टेबल कर सकती थी, लेकिन इसके साथ जनता भी खड़ी नहीं हो पाई क्योंकि उन्होंने मजबूत आवाज़ नहीं उठाई। रेत खनन के ऊपर भी कांग्रेस ने कभी आवाज़ नहीं उठाई, पर अब
तो आप सुन सकते हैं ये युवा की आवाज़ है जो साफ तौर पर अब निकल के सामने आ रही है। यात्राओं को कुछ नहीं दे होता, जो नेता यात्रा निकाल रहे हैं उससे इन युवाओं को कोई मतलब नहीं है, इन्हें मतलब पड़ता है इनकी नौकरी से, इनकी शिक्षा से और इनके जुड़े हुए मुद्दों से। और उसको लेकर के युवा जो मतदाता हैं मध्य प्रदेश के, उन्होंने साफ कर दिया है कि विपक्षी हो या फिर सत्ता दल के लोग हों, इस बार जब वो वोट मांगने किसी युवा के पास जाएं तो इतना ज़रूर ध्यान रखें कि बीते सालों में उन्होंने युवाओं से जो वादे किए थे क्या उसे पूरा कर पाने में वो सफल हुए हैं, या फिर अगर कोई विपक्ष का नेता इनके सामने जाए तो वो ये ज़रूर याद रखें कि इनके सामने जाने से पहले, इनसे वोट मांगने से पहले इनके सवालों का सही सही जवाब उन्हें कैसे देना है, इसकी तैयारी पहले से ज़रूर करके रखें। रवीश पाल सिंह, भोपाल।